बदोवी जिल के निवादा कला गाओं में गुरू आपको ग्रामीडों और होमगाट के जवानों ने संयुक दुरूप से पधार ओपड किया है होमगाट के जवानों ने ग्रामीडों को पधार ओपड का महत्तु बताया है पूरु विधायक रविन्दा त्रिपाठी ने भी कारकमें शिर्कत के अब तस्वीरों देख सकते हैं भधोवी विकास खंड के निवादा कला गाउं में पौधार ओपड किया जा रहा है यहां होमगाट के जवानों के साथ ग्राम प्रदान दिनेश चंद पाठक और पूर विधायक रविन्दा त्रिपाठी मौझूद है होमगाट के जवानों दौरा 17 सिदंबर से 2 अक्टूबर तक अभियान चला कर जगा जगा पौधार ओपड किया रहा है गुरुवार को नेवादा कला गाओं में पौधार ओपर के कारकर में मौझूद पूर विधायक रविन्दा त्रिपाठी ने कहा कि एक ब्रिश दस पुत्रों के समान होता है उन्होंने कहा कि पेड़ पौधों से आक्सीजन फल फूल और तमाम तरीके की दवाईया बनाई जाती है दोरान मीडिया से बादचित में नेवादा गला गाओं के ग्राम परधान दिनेश चंद पाठक ने भी अपने विचार ब्यक्त किया है माननी विधायक जी माननीय मंडल कमांडेल महोद जिला कमांडेल महोद द्वारा यह ग्रदेशित कारक्रम रखा गया था जिसमें ब्रिक्षा रूपन का कारक्रम प्राया गया ब्रिक्ष हमारे लिए बहुत ही महत पूर है सर तो यह अच्छाय कारिकरम चल रहा है सद्वे प्रामादर्णी नरेंद्र मोदी जी का जन्वदीवस हमलोग 17 सितंबर से और 2 अक्टूबर तक सेवा पक्वारे के रूपे मनाने का कायकम कर रहे हैं। मंदली कमांडेंट पांडे जी, यॉम जिले के रूमगार्ड के कमांडर सुनिल जी और इनके तमाम लोगों के द्वारा, यॉम छेत्र के तमाम सम्मानित ग्राम प्रधान, सम्मानित छेत्र पंचायत सदस, यॉम माताओं बहनों के उपस्थिती में, आज हम लोग जो सेवा स सब्सक्राइब को चलाने के लिए हमने जो संकल्प लिया है उसी के तहट आज ग्राम पंचायत निवादा में बिच्छा रोपन का ये कारिकम रखा गया और यहाँ पे उपस्तित लोगों को ये सपत दिलाई गई कि हम एक पौधा जरूर लगाएंगे और ये पौधा एक बिच्छ वो अपने दस पुत्रों के बराबर होता है जहाँ पे बिच्छ से हमें आक्सिजन से ले करके दवाईयों से ले करके और तमाम फ्रल की प्राप्त बिच्छ भी जीवन है लाल बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी की बटन को दबानन ना भूले ताकि आपको सभी वीडियो के नोटिवीकिशन मिलती रहे